योहन्ना रचित सूसमचार पांच्वा अध्याए इन बातों के पीछे यहुदियों का एग पर्भ हुआ और येश्यू यरुशलेम को गया। यरुशलेम में भेड़ फाटक के पास एक कुंड है जो इब्रानी भाषा में बेथास्ता कहलाता है। पर्मेश्वर के स्वर्ग दूत कुंड में उतर कर पानी को हिलाया करते थे। पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता वह चंगा हो जाता था। चाहे उसकी कोई बिमारी क्यों न हो। वहां एक मनुष्ष था जो अरतीस वर्ष से बिमारी में पढ़ा था। येश्यू ने उसे पढ़ा हुआ देखकर और जानकर कि वह बहुत दिनों से इस दशा में पढ़ा है। उससे पूछा, क्या तु चंगा होना चाहता है। उस बिमारी ने उसको उतर दिया, कि हे प्रभु, मेरे पास कोई मनुष्य नहीं कि जब पानी हिलाया जाए, तो मुझे कुंड में उता इश्य ने उससे कहा, उठ अपनी खाट उठाकर चल फिर। वह मनुष्य तुरंत चंगा हो गया, और अपनी खाट उठाकर चलने फिरने लगा। वह सब्द का दिन था, इसलिए यहुदी उससे जो चंगा हुआ था कहने लगे, कि आज तो सब्द का दिन है, तुझे खाट उठानी उचित नहीं, उसने उन्हें उत्तर दिया, कि जिसने मुझे चंगा किया, उसी ने मुझसे कहा, अपनी खाट उठाकर चल फिर। उन्होंने उससे पूछा, वह कौन मनुष्य है, जिसने तुझ से कहा, खाट उठाकर चल फिर। परन्तु जो चंगा हो गया था, व तो चंगा हो गया है, फिर से पाप मत करना, ऐसा ना हो कि इससे कोई भारी विपत्ति तुझ पर आपड़े। उस मनुष ने जाकर यहूदियों से कह दिया कि जिसने मुझे चंगा किया, वह यिशु है। इस कारण यहूदी यिशु को सताने लगे, क्योंकि वह ऐसे ऐसे काम सब्द के दिन करता था, इस पर इशु ने उनसे कहा, कि मेरा पिता अब तक काम करता है, और मैं भी काम करता हूँ। इस कारण यहूदी और भी अधिकों से मार डालने का प्रयत्न करने लगे, कि वहना केवल सब्द के दिन की विधी को तोड़ता, परंतु परमेश्वर को पिता कहकर अपने आप को परमेश्वर के तुल्य ठहराता था, इस पर इशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, पुत्र आप से कुछ नहीं कर सकता, केवल वह जो पिता को करते देखता है, क्योंकि जिन जिन कामों को वह करता है, उन्हें पुत्र भी उसी रीत से करता है, क्योंकि पिता पुत्र से पृति रखता है, और जो जो काम वह आप करता है, वह सब उसे दिखाता है, और वह इन से भी बड़े काम उसे दिखाएगा, ताकि तुम अचंभा करो, क्योंकि जैसा पिता मरे हुऊं को उठाता और जिलाता है, वैसा ही पुत्र भी ज जिन्हें चाहता है, उन्हें जिलाता है, और पिता किसी का न्याई भी नहीं करता, परंतु न्याई करने का सब काम पुत्र को सौप दिया है। परंतु वह मृत्यु के पार होकर जीवन में प्रवेश कर चुका है। मैं तुमसे सच सच कहता हूँ। वह समय आता है, और अब है, जिसमें मृतक परमेश्वर के पुत्र का शब्द सुनेंगे, और जो सुनेंगे वे जियेंगे, क्योंकि जिस रीती से पिता अपने आप में जीवन रखता है, उसी रीती से उसने पुत्र को भी यह अधिकार दिया है, कि अपने आप में जीवन रखे। वरन उसे न्याय करने का भी अधिकार दिया है, इसलिए कि वह मनुष का पुत्र है। इससे अचंभा मत करो, क्योंकि वह समय आता है, कि जितने कब्रों में हैं, उसका शब्द सुनकर निकलेंगे, जिन्होंने भलाई की है, वे जीवन के पुनुरुथान के लिए जी उठेंगे, और जिन्होंने बुराई की है, वे दंड के पुनुरुथान के लिए जी उठेंगे. मैं अपने आप से कुछ नहीं कर सकता, जैसा सुनता हूँ, वैसा न्याय करता हूँ, और मेरा न्याय सच्चा है, क्योंकि मैं अपनी इच्छा से नहीं, परंतु अपने भेजने वाले की इच्छा चाहता हूँ, यदि मैं आप ही अपनी गवाही दूँ, तुम मेरी गवाही स तुमने यहन्ना से पुछवाया और उसने सच्चाई की गवाही दी है, परंतु मैं अपने विश्य में मनुष्य की गवाही नहीं चाहता, तो भी मैं ये बातें इसले कहता हूं कि तुम्हें उध्धार मिले, वह तो जलता और चमकता हुआ दीपक था, और तुम्हें कुछ देर तक उसकी जोती में मगन होना अच्छा लगा, परंतु मेरे पास जो गवाही है, वे यहन्ना की गवाही से बड़ी है, क्योंकि जो काम पिता ने मुझे पूरा करने को सौपा है, अर्थात यही काम जो मैं करता हूं, वे मेरे गवाह हैं कि पिता ने मुझे भेजा है, तुमने न कभी उसका शब्द सुना और न उसका रूप देखा है, और उसके वचनों को मन में स्थिर नहीं रखते, क्योंकि जिसे उसने भेजा, उसकी प्रतीती नहीं करते, तुम पवित्र शास्तर में ढूडते हो, क्योंकि समस्ते हो कि उसमें अनंत जीवन तुमें मिलत है, और यह वही है, जो मेरी गवाही देता है, फिर भी तुम जीवन पाने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते, मैं मनुश्यों से आदर नहीं चाहता, परंत मैं तुम्हें जानता हूँ, कि तुम में परमेश्वर का प्रेम नहीं, मैं अपने पिता के नाम से आया हूँ, और तुम मुझे ग्रहन नहीं करते। यदि कोई और अपने ही नाम से आए, तो उसे ग्रहन कर लोगे। तुम जो एक दूसरे से आदर चाहते हो, और वह आदर जो अद्वैत परमेश्वर की ओर से है, नहीं चाहते। किस प्रकार विश्वास कर सकते हो। यह ना समझो कि मैं पिता के सामने तुम पर दोश लगाऊंगा। तुम पर दोश लगाने वाला तो है अर्थात मूसा, जिस पर तुमने भरोसा रखा है। क्योंकि यदि तुम मूसा के प्रतीती करते, तो मेरी भी प्रतीती करते। इसलिए कि उसने मेरे विश्य में लिखा ह परंतु यदि तुम उसकी लिखी हुई बातों की प्रतीती नहीं करते, तो मेरी बातों की क्यों कर प्रतीती करोगे?